आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुनील, स्वागत करता हूं आप सभी का star iq परिवार में। आइए शुरू करते हैं 19 JUNE 2020 के इंपॉर्टेंट हरियाणा के करंट अफेयर। सबसे पहले जान लेते हैं दुनिया भर में कोरोना वायरस के केसेस कितने हो चुके हैं। पिचासी लाख सत्तर हजार और तीन सौ चौरासी लोग अभी तक दुनिया भर में कोरोना संक्रमित हो चुके हैं और मरने वालों की संख्या दुनिया भर में जो है वो चार लाख पचपन हजार पाँच सौ अठहत्तर पहुंच चुकी है। यही आंकड़ा दुनिया भर में अमेरिका में सर्वाधिक है, फोर्थ नंबर पे इंडिया है। इंडिया के अंदर तकरीबन तीन लाख इक्यासी हजार प्लस केसेस जा चुके हैं। हरियाणा के अंदर यही आंकड़ा 9,218 हो चुका है। और कल मैंने आपसे पांच सवाल पूछे थे, उन पांचों के जवाब क्या है कि हरियाणा में कौन सा ऐसा जिला है जिसकी सीमा दूसरे राज्य से नहीं लगती। तो देखिएगा, पहले एक ही जिला हुआ करता था रोहतक, लेकिन बाद में नया जिला बना चरखी दादरी। अब ये दोनों ही ऐसे हैं जिनकी सीमा किसी दूसरे राज्य से नहीं लगती है। हरियाणा कौशल विकास का संबंध किस विभाग से है? तो हरियाणा कौशल विभाग जो विकास का संबंध है वो तकनीकी शिक्षा से है। डी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में गेहूं का जीन बैंक कहां पे स्थित है? हरियाणा के करनाल में स्थित है। डी ऑप्शन सही है। हरियाणा में एयरफोर्स स्टेशन कहां पे है? तो इन ऑप्शंस में से अंबाला बिल्कुल ठीक रहेगा। हरियाणा संवाद पत्रिका का संबंध किस विभाग से है? तो इसका आंसर है सूचना एवं लोक संपर्क विभाग से। आइए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि हरियाणा में बागवानी विभाग ने इस साल बागवानी का एरिया कितने हजार एकड़ बढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो इस साल हरियाणा में बागवानी विभाग ने पच्चीस हजार एकड़ जो है बागवानी को बढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये सब कुछ क्यों हो रहा है? इसका रीज़न है कि लोग लगा रहे थे धान, और धान लगाने से क्या है कि पानी का स्तर जो है हरियाणा का बहुत नीचे जा रहा है। पिछले पाँच सालों में पाँच साढ़े पाँच मीटर तक नीचे चला गया है। इसलिए किसानों को थोड़ा जागरूक करने के लिए, बागवानी की तरफ थोड़ा रुझान देने के लिए ये हरियाणा सरकार कर रही है। और बाग लगाने वाले किसानों को पहले साल सब्सिडी के अलावा अगले दो वर्षों तक कीड़े आदि की दवाई जो है उसका भी चालीस परसेंट तक जो है अनुदान दिया जाएगा हरियाणा सरकार की तरफ से। और बागवानी विभाग ने जिलों की उपजाऊ क्षमता और वहां पैदा हो सकने वाले फलों के हिसाब से पूरे हरियाणा राज्य को जो है क्लस्टर में बांट दिया। अब ऐसा तो है नहीं कि पूरे हरियाणा में एक ही टाइप का बाग लगाया जा सकता है, अलग-अलग जलवायु के हिसाब से अलग-अलग है। और अब की बार सत्तर हजार हेक्टेयर में धान को छोड़कर आ, किसानों ने दूसरे बाग वगैरह या दूसरी फसलें लगाने का निर्णय लिया है। अब तक की रिपोर्ट के अनुसार बात की जाए, ये रिपोर्ट दी है बागवानी मिशन के निदेशक डॉक्टर बी एस सहरावत ने। और हरियाणा के अंदर अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के सभी जिलों में कौन से बाग लगाए जाएंगे? तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरियाणा के अंदर अमरूद के बाग लगाए जाएंगे सभी जिलों के अंदर, ठीक है। मतलब अमरूद हरियाणा की जलवायु के अकॉर्डिंग सभी जिलों के अंदर सूट करता है, इस वजह से ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। और ये घोषणा की है कृषि और किसान कल्याण मंत्री जेपी दलाल ने, किसानों की आय को दुगनी करने के लिए, पैसे की खपत भी कम करने के लिए। और दूसरी बात यह है कि इसमें थोड़ा ज़्यादा झंझट भी बहुत ज़्यादा नहीं है, धान में चावल में झंझट भी बहुत ज़्यादा है, ऐसा कृषि और किसान कल्याण मंत्री जेपी दलाल ने बताया। अच्छा, इसके अलावा ये क्लस्टर बांटे गए थे, मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बताया। तो क्या है कि अंबाला को आम का क्लस्टर बनाया गया है। क्वेश्चन लंबा हो जाता है इसलिए मैंने इसको दो में डिवाइड कर लिया। और प्रदेश में 9000 हेक्टेयर के करीब आम के बाग है। अगले एक साल में 150 एकड़ भूमि में आम के बाग और बढ़ाने की योजना जो है तैयार की गई है। यमुनानगर पर्टिकुलर के लिए लीची के बाग लगाए जाएंगे और क्योंकि इस एरिया के अंदर लीची का उत्पादन होना संभव है, क्योंकि उत्तराखंड के बहुत ही ज़्यादा टच करता है ये, और उत्तराखंड के देहरादून में और मंसूरी वगैरह में लीची बहुत ही फेमस है पूरे भारत में। पंचकुला के अंदर भी लीची के बाग लगाए जाएंगे। अच्छा, उसके अलावा जो एप्पल बेर लगाए जाएंगे कहाँ पे? सिरसा, फतेहाबाद, भिवानी, नारनौल, चरखी दादरी, हिसार, यहाँ पे थाईलैंड के एप्पल बेर उगाए जाएंगे। इनकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड होती है, इस टाइप का ये एप्पल बेर होता है। अच्छा, इसके अलावा हिसार व भिवानी को स्ट्रॉबेरी क्लस्टर भी घोषित किया गया है। और इसी तरह भिवानी और फतेहाबाद व हिसार में अनार के बाग भी लगाए जाएंगे, ठीक है। सोनीपत में केले का उत्पादन होगा। अभी तक हरियाणा में केला दूसरे राज्यों से आता है, सोनीपत क्लस्टर में केले का पहला बाग लगेगा। लगभग 50 एकड़ भूमि में यह बाग लगने की योजना है। ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, आपको कॉपी पे अच्छे से लिख लेनी है। आप लिखते तो है ना कॉपी पे, पीडीएफ हालांकि मैं शेयर कर देता हूं अपने टेलीग्राम चैनल पे, लेकिन फिर भी आप लोग कॉपी पे लिख लीजिएगा। जैसे अब ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है कि कितने एकड़ का बाग लगेगा, किस क्लस्टर में केले का बाग होगा, किस क्लस्टर में आम का बाग होगा, ये बात आपको याद रखनी है। अब अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा के किस जिले में गिगनाऊ गांव में इंडो इजराइल तकनीक से उत्कृष्टता केंद्र स्थापित हो रहा है? तो अभी हाल ही में हरियाणा के भिवानी के अंदर जो है इंडो इजराइल तकनीक से उत्कृष्टता केंद्र यानी टेक्नोलॉजी सेंटर जो है या एक्सेलेंस सेंटर जो है वो स्थापित किया जा रहा है। इस केंद्र में आधुनिक तकनीक से फलों की पौध तैयार होगी और ये पौधे जो है किसानों को सब्सिडी पे दी जाएगी। मतलब हाइब्रिड आम है, हाइब्रिड अमरूद है, सब जो जितने भी बाग या फलों के पौधे होते हैं उनकी अलग तरीके टेक्निक से पौध तैयार की जाएगी ताकि उन पर जल्दी ही फल आने लग जाए और ज़्यादा फल आए उन पर। भिवानी का जिक्र हुआ है तो भिवानी जो है यहाँ पे गीता फोगाट, बबीता फोगाट और विजेंद्र बॉक्सर ये भिवानी के प्रसिद्ध मुख्य खिलाड़ी हैं। बंसीलाल पूर्व रक्षा मंत्री रह चुके हैं। सेठ किरोड़ीमल समाज सेवी है। बनारसी दास गुप्ता पूर्व मुख्यमंत्री हरियाणा के और रणबीर सिंह महेंद्रा पूर्व बीसीसीआई अध्यक्ष, ये सभी भिवानी के ही हैं।
अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा में सभी प्रकार के कार्यों की योजना तैयार करने के लिए सात टास्क ग्रुप का गठन किया गया है। इस ग्रुप के अध्यक्ष कौन होंगे? तो इस ग्रुप के अध्यक्ष होंगे प्रोफेसर रमेश चंद। ए ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक रहेंगे। ये नीति आयोग के सदस्य हैं, ठीक है, और ये सेवन टास्क ग्रुप के अध्यक्ष होने वाले हैं। प्रशासनिक सुधार के लिए और सभी प्रकार के कामों की योजना तैयार करने के लिए ये सात टास्क ग्रुप का गठन किया गया है हरियाणा के अंदर। ग्रुप वन जो है उसमें खाद्य और कृषि से संबंधित चीजें जो हैं वो ऐड की गई है, और ग्रुप टू जो है उसके अंदर स्वास्थ्य, जन स्वास्थ्य और ये सेवाओं को गठित किया गया है। ग्रुप थ्री के अंदर जो है उस आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को ऐड किया गया है। ग्रुप फोर के अंदर जो है वो आवास विषय के लिए ऐड किया गया है। ग्रुप फाइव के अंदर कौशल और शिक्षा विभाग को, ग्रुप सिक्स के अंदर राजस्व, पर्यटन और अतिथि या आबकारी विषय को, और ग्रुप सेवन के अंदर हरियाणा प्रशासनिक सुधार को ऐड किया गया है। और इसके अलावा कृषि विभाग के महानिदेशक विजय दहिया को सदस्य का सचिव बनाया गया है। इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आप अच्छे से लिख लीजिएगा। नीति का फुल फॉर्म क्या होता है? National Institution for Transforming India. NITI Aayog की स्थापना कब हुई थी आप ये बताइएगा मुझे कमेंट में। नीति आयोग के अध्यक्ष तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है ही, और सीईओ का नाम अमिताभ कांत है। आप नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष और वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है उनका नाम भी बताइएगा कमेंट में। इंपॉर्टेंट चीज है, अच्छे से बताइएगा समझ के। जल एवं सीवरेज मिशन के तहत हरियाणा के किस जिले में डेढ़ सौ गांवों में तेईस हजार दो सौ अस्सी घरों में पेयजल लाइन डालकर पानी पहुंचाया जाएगा? तो ये जल एवं सीवरेज मिशन के तहत हरियाणा के कैथल के अंदर जो है पेयजल लाइन पहुंचाई जाएगी तेईस हजार दो सौ अस्सी घरों तक। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का। कैथल के डीसी के साथ में मीटिंग हुई है, ठीक है, अभी हाल ही के अंदर। कैथल और गुहला में पानी की चेकिंग के लिए दो लैब भी है। ये दोनों ही लैब एनबीएल यानी कि National Accreditation Board of Testing and Calibration Laboratory से प्रमाणित है, और इस परियोजना पे अड़तीस दशमलव दो आठ करोड़ रुपए का जो है वो खर्चा आने वाला है। कैथल को हरियाणा की छोटी काशी कहते हैं नवग्रह कुंड की वजह से। कपिल मुनि की नगरी है, गुरुद्वारों का शहर है, फाल्गु मेला यहाँ लगता है, पुंडरी कैथल की फिरनी जो है वो बहुत ही मशहूर है। कैथल के स्वतंत्रता सेनानी में लाला काकाराम, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कैथल से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता गुलाब सिंह और सूरज कौर है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हरियाणा के किस यूनिवर्सिटी ने हाल ही में फैसला लिया है कि हॉस्टल का पार्टीशन होगा और एक रूम में केवल दो ही स्टूडेंट रह सकेंगे? तो ये सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करने के लिए एचएयू यूनिवर्सिटी ने ऐसा फैसला किया है। बी ऑप्शन सही है कि एक रूम के अंदर केवल दो स्टूडेंट होंगे और हॉस्टल्स का पार्टी, पार्टीशन किया जाएगा ताकि सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन किया जा सके। इसके कुलपति का नाम प्रोफेसर के पी सिंह है। स्थापना दो फरवरी उन्नीस सौ सत्तर को हुई थी।
हरियाणा के किस जिले में मैनुअल प्रदूषण प्रमाण पत्र अब मान्य नहीं होगा? देखिएगा, आप सभी बाइक गाड़ी रखते हैं तो हमारा एक प्रदूषण कार्ड होता है, कागज होता है, ठीक है, और इस टाइप से आप देखते होंगे बाइक को इस तरीके से लगा के यहाँ से कैमरा निकाल के वो हमारी नंबर प्लेट को स्कैन करके और एक हमें कागज़ दे देते हैं। लेकिन अब जो है ये मैनुअल नहीं होने वाला है, ये ऑनलाइन ही स्वीकार योग्य होगा। मैनुअल इन द सेंस अब कागज़ के रूप में काम नहीं चलेगा, online in the sense mobile वगैरह के अंदर जो है होना चाहिए, अदरवाइज ये काम नहीं देगा, या अगर ये मैनुअल रहा तो इस पर जुर्माना भी लगाया जाएगा। ऐसी घोषणा करनाल के अंदर हुई है हाल ही में। ए ऑप्शन सही है, हालांकि इसे पूरे हरियाणा में भी लागू करने की बात चल रही है। और जिस वाहन के वाहन चालक के पास ऑनलाइन प्रदूषण प्रमाण पत्र नहीं होगा उस पर दस हजार रुपये का जुर्माना होगा। और करनाल के अंदर तकरीबन बयासी प्रदूषण केंद्र है, जिसमें से पैंतीस पेट्रोल पंप पर ऑनलाइन प्रदूषण जांच केंद्र रजिस्टर अभी तक हो चुके हैं। और यदि कोई ऑनलाइन केंद्र नहीं होगा तो उसको सील कर दिया जाएगा। अभी अभी भी अगर ऑफलाइन चला रहा है तो उसको अभी आ, सील कर दिया जाएगा। ऐसा करनाल की बात हुई है तो करनाल के अंदर नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है और के अलावा पंडित दीनदयाल उपाध्याय यूनिवर्सिटी भी है करनाल के अंदर। Kalpana Chawla government medical college भी कहाँ पे है करनाल में। करनाल को करनाल के अंदर कर्ण झील है। करनाल के अंदर बात की जाए तो स्वच्छता रैंकिंग बहुत अच्छी है, लगातार दो तीन सालों से सबसे साफ शहरों में गिना जा रहा है हरियाणा का करनाल। नए सॉफ्टवेयर के अंदर क्या होगा, इसके अंदर नंबर डाल दिए जाएंगे, बाइक का गाड़ी का नंबर डालते ही उसके अंदर रेट भी निर्धारित हो जाएंगे। इसमें बेनिफिट ये भी होगा, पहले सौ रुपये की जगह लोग डेढ़ सौ ले लेते थे, पचास की जगह सौ ले लेते थे, अब मन माने रेट नहीं होंगे, जितना सॉफ्टवेयर में रेट दिखाया उतना ही वो ले सकेंगे। अब हरियाणा में बहत्तर घंटे यानी तीन दिन से अधिक रुकने के लिए किस पोर्टल पर पंजीकरण कराना जरूरी जरूरी होगा? तो देखिएगा, अब हरियाणा के अंदर अगर हम बहत्तर घंटे से ज़्यादा रुक कोई रुक रहा है, कोई बाहर से आता है, तो उसको सरल पोर्टल पे जो है अपना पंजीकरण रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी होगा, अंत्योदय सरल पोर्टल पे। और साथ ही साथ ये भी बताना होगा कि हम लोग किस लिए जा रहे हैं, किस किससे मिलना है और कितने देर तक रुकना है, क्या काम है, ये सारा कुछ बताना होगा। जैसे ही चेक पोस्ट से एंट्री करेंगे तभी थर्मल स्क्रीनिंग स्क्रीनिंग भी होगी, आ, हमारे बॉडी का टेम्परेचर वगैरह भी नोट किया जाएगा। अगर उसमें फ्लक्चुएशन है तो हरियाणा के अंदर एंट्री नहीं होगी। हरियाणा के अंदर कोरोना का संक्रमण बहुत तेजी से बढ़ रहा है, इस वजह से सरकार ने यह फैसला लिया है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में किस जिले में प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना के दायरे में आने वाले गांवों में जीरो बजट खेती को बढ़ावा दिया जाएगा? तो हरियाणा के यमुनानगर में जीरो बजट खेती को बढ़ावा दिया जाएगा, ए ऑप्शन सही है। इस जीरो बजट का मतलब है ऑर्गेनिक खेती, क्योंकि हम लोग नॉर्मल खेती करते हैं उसमें तो खाद स्प्रे वगैरह बहुत सारी चीज़ें डालनी पड़ती है। ऑर्गेनिक खेती में कुछ नहीं डालना, बो दिया और बस उसका जो है निराई बुराई कर सकते हैं, लेकिन स्प्रे वगैरह डालना जरूरी नहीं है उनके अंदर। जहर मुक्त खेती को बढ़ावा देना उद्देश्य है। और ये वाले गांव हैं जिन जिनका चयन हुआ, जैसे जगाधरी ब्लॉक के करहेड़ा खुर्द है, गलोली है, दयालगढ़ है, ठीक है, ये आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। टोटल तकरीबन एक सौ पचपन गाँव का चयन हुआ है इसके अंदर।
अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उससे पहले यमुनानगर की बात की जाए, उसका पुराना नाम अब्दुल्लापुर के नाम से पुकारा जाता था। यहाँ पे रिलीजियस प्लेस में कपाल मोचन और आदि बद्री का नाम आता है। सुनील दत्त यहाँ के एक एक्टर हैं और ये भी आप याद रखिएगा यमुनानगर से। हरियाणा के किस जिले में तीन दिन का कर्फ्यू लगा दिया गया है? तो हरियाणा के कुरुक्षेत्र के अंदर तीन दिन का कर्फ्यू लगा दिया गया है। क्यों लगाया गया है? क्योंकि आप सभी को पता है कुरुक्षेत्र के अंदर जो है वो सूर्य ग्रहण पे मेला लगता है और इस बार सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करने के लिए ये मेला नहीं लगेगा, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। 19 से 21 जून तक ब्रह्म सरोवर और सन्निहित सरोवरों के साथ एक किलोमीटर के क्षेत्र में धारा 144 लागू करके कर्फ्यू लगा दिया गया है। और कुरुक्षेत्र की स्थापना 23 जनवरी 1973 को हुई है। क्षेत्रफल 1530 वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। धर्मनगरी कहते हैं, वैदिक सभ्यता का पालना कहते हैं, सिटी ऑफ पार्क्स कहते हैं। एकमात्र ऐसा जिला जिसके नाम पे कोई विधानसभा क्षेत्र नहीं है। बिड़ला मंदिर है, स्थानेश्वर मंदिर है, सर्वेश्वर महादेव मंदिर है, देवी कूप भद्रकाली मंदिर है, पेहवा का मेला और मारकंडा का मेला कुरुक्षेत्र के प्रसिद्ध मेले हैं। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कि हरियाणा में प्रशासनिक सुधार के लिए कौन सी संस्था बनाई गई है? हरियाणा गवर्नेंस रिफॉर्म अथॉरिटी, मुख्यमंत्री विंडो, आपकी सरकार, राजा राम। हरियाणा कौन सा पुलिस जिला बन गया है जो 2017 तक जिला नहीं है, केवल पुलिस जिला है? तो हांसी, नरवाना, कैथल और धारूहेड़ा। हरियाणा की पुलिस कमिश्नरी कौन सी है? पंचकुला, गुरुग्राम, फरीदाबाद या इनमें से सही आ, सारे ही ठीक हैं ये। और साउथ पुलिस रेंज में कौन से जिले आते हैं? महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, पलवल, नूह या ये सारे के सारे ही। पुलिस रेंज साउथ का मुख्यालय कहाँ पे है? महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, गुरुग्राम, फरीदाबाद। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आशा करता हूँ आपको चीज़ें समझ आई होंगी। कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना।